हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे वॉल्यूम बटन में प्रॉब्लम आती है, यहाँ पे दोस्तों अगर आपके फ़ोन में जब भी आप लोग यहाँ पे आवाज़ को कम ज़्यादा करते हैं तो यहाँ पे आपका जो फ़ोन का जो आ, जो साउंड रहता है वो ऑटोमेटिकली कम ज़्यादा होने लगता है। यहाँ पे एक बार आप बटन दबाते हैं बट वो अचानक से आवाज़ फुल हो जाता है या तो फिर आवाज़ पूरा डाउन हो जाता है। देखिए ये अपने आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे इस तरीके से जो आपके फ़ोन में जो साउंड है वो यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा ज़्यादा हो जाता है और कम भी हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आपको यहाँ पे क्या करना है। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो आप लोगों को मैं बता दूँ कि ये एक हार्डवेयर का प्रॉब्लम हो सकता है और एक सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर ये जो है सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम रहता है तो हम उसको सेटिंग करके यहाँ पे ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करिए। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है तो यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को मैनेज एप्लीकेशन पे जाना है और उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से सर्च बार दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको इस तरीके से सिस्टम, सिस्टम लिखने के बाद आपको इस तरीके से लॉन्चर लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इसको ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपको स्टोरेज में जाना है और स्टोरेज में आने के बाद यहाँ पे आपको नीचे में क्लियर डेटा दिखेगा। आप लोग यहाँ पे क्लियर डेटा पे क्लिक करके क्लियर कैचे कर लीजिए। तो क्लियर कैचे आपको कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है आ, आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम यहाँ पे ऐसा करने के बाद सॉल्व हो जाएगी। ओके, तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और अगर ये प्रॉब्लम यहाँ पे आपके फ़ोन पे वर्क नहीं करता है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। साउंड का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक करिए। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग जो है आ, एक ऑप्शन आता है, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। एडिशनल सेटिंग पे जाइए। अरे यहाँ पे आपको नहीं आना है, आप लोगों को हाँ यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आपको सिंपली से सर्च करना है। यहाँ पे आप लोगों को मोनो लिखना है। मोनो लिखने के बाद ये आएगा तो आप लोग उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना ऑडियो बैलेंस, तो ये जो है आपके फ़ोन में ऑडियो बैलेंस इस तरीके से बीच में होना चाहिए, तभी यहाँ पे आपके फ़ोन में प्रॉपरली साउंड यहाँ पे आपको सुनाई देगा। ओके, तो आप लोग इसको भी सेटिंग कर लीजिए। और उसके बाद लास्ट में आपको अपने फ़ोन को एक बार अपडेट कर लेना है। अगर आप लोगों ने अपडेट नहीं किया हुआ है अपने फ़ोन को बहुत दिनों से, तो आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन को एक बार अपडेट कर लीजिए, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और दोस्तों अगर ये प्रॉब्लम आपके हार्डवेयर में आती है तो हार्डवेयर प्रॉब्लम को हम यहाँ पे सेटिंग करके सॉल्व नहीं कर सकते, तो इसके लिए आप लोगों को अपने फ़ोन को यहाँ पे मोबाइल शॉप पे ले जाना पड़ेगा, तभी वो जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि ये जो है आपके जो पावर मतलब कि जो वॉल्यूम बटन होता है उसमें प्रॉब्लम आती है, तो हो सकता है कि उसमें प्रॉब्लम आ रहा हो, आ, वो ख़राब हो चुका हो, तो वो जो है सॉल्व हो जाएगा अगर आप यहाँ पे मोबाइल शॉप पे ले जाएंगे तो। तो चलिए गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।